हालो फ्रेंड्स वेलकम टू त्रिशास किचन आज हम बनाएंगे क्रिस्पी और टेस्टी पालक के पकोड़े तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं यहाँ पर मैंने लिया है 100 ग्राम बेसन इसमें डाला है स्वाद अनुसर नमक और बेकिंग सोड़ा दो से तीन पिंग जितना बेकिंग सोड़ा मैंने इसमें डाला है अब हम इसे थोड़ा थोड़ा पाइन डालके इसका एक स्मूध बैटर रेड़ी करेंगे इसमें थोड़े भी लम्स नहीं रहने चाहिए ये देखिए बहुत स्मूध बैटर बन गया है इसे हमें थोड़ा सा पतला रखना है अगर हमारा बैटर जादा गाड़ा होगा तो हमारे पकोरे क्रिस्पी नहीं बनेंगे तो इसे लिए हमें थोड़ा सा इसे पतला ही रखना है अब यहाँ पर मैंने तेल गरम कर लिया है इसमें थोड़ा सा पेशन डाल के देख लेंगे हमारा ओइल गरम हुआ या नहीं देख लिजे यह तुरंत उपर आ चुका है तो यह मैंने पालक के पते लिये है इसको मैंने अच्छे से वाश कर लिया है अब हम इसे यह बैटर में डिप करेंगे अच्छे से इसका जो बैटर है इस्ट्रा वो निकाल लेंगे और फिर इसे गरम तेल में डाल देंगे तो यह हमारा गैस जो है वो मीडियम टू हाई के बीच में है ज्यादा हाई पर नहीं रखना है जिससे हमारे पकोड़े का कलर जो है वो काफी ड्रार हो जाएगा और हमारे पकोड़े क्रिस्पी नहीं बनेंगे तो यह देख लिजे एक तरफ से पकते वक्त इसे एक से देड़ मिनिट हो गया है तो इसे हम टर्न कर लेंगे इसे पकाने के लिए हमें लगबग तीन से चार मिनिट लग जाते हैं तो यह हमारे पकोड़े जो है रेडी हो चुके है इसका एश्ट्रा ओल जो है वो हम निकाल लेंगे और इसे टीशू पेपर पर निकाल लेंगे तो इसकी आवाज से ही आपको पता चल गया रहेगा कि हमारे पकोड़े कितने क्रिस्पी बने हैं इसी तरीके से हमने बाकी सभी पकोड़े रेडी कर लिए है तो यह हमारा एश्ट्रा जो है वो बैटर रहे गया है जो की वन फोर्थ कप के बराबर है इसमें हम यह पालक ड दालेंगे शाती इसमें देड से दो टेबल स्पून चावल का आठा इससे हमारे पकोड़े काफी क्रिस्पी बनेंगे और इसमें कुछ मसाले आड़ करेंगे तो इसमें स्वादनी उसर नमक डाला है अल्रेडी हमारे बैटर में भी नमक है थोड़ा सा खाने का सोड़ा डा यह एकदम थोड़े से मसाले डालने है काफी स्ट्रॉंग फ्लेवर नहीं चाहिए हमें थोड़ा सा हिंग भी डाला है हमने इसमें और यह अद्रक का पेस डाला है आप इसमें अजवाइन भी डाल दीजे मेरे पास अवेलेबल नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला है तो य इसे बहुत हलके हाथों से mix करना है अब जोर थोड़ा थोड़ा करके बेसन एड़ करना है क्योंकि हमें इसमें जादा बेसन एड़ नहीं करना है जितना हमें जरुरत होगी उतना ही हम बेसन इसमें एड़ करेंगे तो यह देख लीजे जितना बेशन हमने लिया था यह लगबख पांच टेबल स्पून जितना बेशन था तो यह पूरा बेशन हमने इसमें एड़ कर दिया है पालक के पकोड़े बनाते हुए आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको उतना ही बैटर एक बार में लेना है जितना कि आप दो बैच में फ्राई कर सको अगर आप ज़्यादा बैटर बनाके रखेंगे न तो यह बैटर को पानी छूटने लगेगा और आपके तो यह देख लिएजे हमारा बैटर जो है वो रेडी है यह जो है हमने ओइल पहले से गरम कर लिया था तो यह देखिए इसी तरीके से हम जिस तरीके से हम कांडा भजी बनाते उसी तरीके से हम यह पकोडे चोड़ेंगे होती हलके हलके हाथ से इसे छोड़ना है ताकि हमारे पकोड़े जो है वो अंदर से लूज रहे और अंदर तक हमारे पकोड़े जो है वो अच्छे से क्रंची हो जाए जैसे ही एक साइट से कलर इसका चेंज होने लगेगा हम इसे टर्न कर लेंगे और इसे हर आदे से एक मिनट बाद इसे टर्न करते हुए हम इसे लगबख चार से पांच मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे तबी ये अच्छा सा golden color भी आएगा और हमारे पकोड़े जो है वो crunchy भी बनेंगे तो ये हमारे पकोड़े जो है वो ready हो चुके है इसी तरीके से हम बाकी सारे पकोड़े जो है वो ready कर लेंगे तो अब मैं दिखाती हूँ हमारे पकोड़े जो है कैसे बने है ये देख लिजे कितने सुन्दर दिख रही है मैं इसे तोड़ कर दिखाती हूँ ये अंदर तक पके है, अंदर से soft और उपर से अच्छा से crunchy बने है सेम ये देख लीजे, ये पकोड़े भी हमारे बहुत ही सुन्दर बने है इसे भी मैं तोड़के दिखाती हूँ ये देखे, ये भी काफी crunchy बने है इसी तरीके से आप घर पर भी try कीजे अगर आपको मेरे recipes अच्छी लगती हो, तो मेरे recipe को like कीजे और मेरे channel को subscribe कीजे Thank you